गुड मॉनिंग इस्टुडेंट्स एक बार फिर आप सभी का जीव विज्ञान के ओनलाइन का अच्छा हमें स्वागत है यह इस्टुडेंट लास्ट वीडियो में हमने आपको वर्गी कान का आधार के कुछ विंदूओं पर आपसे चर्चा की आज भी हम वर्गी कान के आधार उपर यह आपसे चर्चा करेंगे पहला विंदू जिस पर हम आपसे चर्चा कर चुके हैं कोशी का कि संख्या के आधार पर नंबर ऑफ सेल दूसरा है कोशी का सारे रिक संगठन के आधार पर ऑन दा बेसिस ऑफ बॉड़ी और्गनाइजिशन तेसरा सम्मिती के देखिए देख हुआ कितने प्रकार की होती है उस पर हम आपसे बात करता है ठीक है टाइप आफ सीलों पर आपसे चर्चा करने जा रहे हैं सीलों किस प्रकार की होती है ठीक है लेसन नंबर फोर नाम है अनिमल किंगडम अनिमल किंगडम और आज का हमारा टू टो टोपिक है Basis of Classification वर्गी करण का आधार वर्गी करण के अंच तीन आधारों पर आप से चर्चा कर चुके हैं ओसी का कि संख्या के आधार पर सम्मीती के आधार पर और सारे रिक संगठन के आधार नेक्स्ट हम पढ़ने जा रहे हैं देग वाके प्रकार के आधार पर टाइप आफ सी लॉम ठीक है टाइप आफ सी लॉम पर हम आप से चर्चा करेंगे देग वाके प्रकार के आधार पर देग वाके प्रकार के आधार पर देखिए देग वाके प्रकार के आधार पर आप से बात कर रहा है इसको समझाने से पहले हम कुछ बेसिक चीज़ों पर आप से बात करते हैं ठीक है आप जानते हूँ कि जनक जो होते हैं वो दो होते हैं एक नर जनक और दूसरा कुन सा जनक होता है मादा जनक होता है नर कbacks लोगरिक जनक को नाम होता है विरसन मादाओं में परमुक जन्नांग का नाम होता है अन्दासे आपस में क्या करते हैं? न्दासे में परमुक जन्नांग का नाम होता है थेक है? तो यहां पर आप देखे कि अंडानों के अंदर सुक्राणों फिर वेश कर जाता अर्थात यहां पर निशेचन की किरिया क्या हो जाती है, पूर्ण हो जाती है, यानि कि यह निशेचन की किरिया के वल्चुरूफ जो बनी हुई सरचना होती है, इसे क्या कहा जाता है, की तो ता है योगनेशत कैसा होता है रूपलुडनिये परिवर्दन होता है और परिवर्दन में ये दूसरी स्टेज आती है निश्यषफन के बाद की सिम्हें विजन की किरिया प्रारंबensa होने के बाद यहाँ पर किसका निर्मान होता है तूतक को का क्या होता है निर्मान होता है तूतक के बाद किसका निर्मान होता है बिलास्टूला का क्या होता है निर्मान होता है ठीक है या कौरक रंद्रो का क्या है निर्मान होता है कौरक गुहा का यहाँ पर निर्मान होता है ठी या उसे blastulation की क्रिया कहा है और blastulation की क्रिया के पश्चाथ क्या होता है यहां पर तीन जनन इस्तरों का निर्मार भूनी अवस्था में हो जाता है एक्टोडाम यह तीन जनन इस्तर यहां पर बन जाता है मीजोडाम और तीसरा इस्तर कहलाता है एंडोडाम के नाम से इसे जाना जाता है यहाँ पर ब्लास्टूलेशन के बाद क्या होती है पोस्कोरक की जो कोशिकाएं होती है वो घनाकार कोशिकाएं होती है और आंत्रिक ओसीकाओं का जो समूल होता है वो प्रिथक हो जाता है और यहांपर एक गुहा का निर्मान हो जाता है जिसे कौरक गुहा यowego बलास्तोसील कैवेटी के नाम से उसे जाना जाता है अब हम बात करता है यह टाइप आफ का सीलम के बारे ना जंतों के सरीर में उपस्तित जो गुहा होती है, जो मीजोडरम के द्वारा क्या होती है, आस्तित होती है, मीजोडरम के द्वारा गिरीवी होती है, आबरित होती है, उसे क्या कहते हैं, उसे क्या कहते हैं, दे गुहा कहते हैं, दे गुहा कितने परकार की होती है, तीन परकार की होती है पहली देगुआ जो होती है वो है एक गुई है देगुआ जिसे इंगलिस में बोलता है एसीलो मेट क्या बोलता है एसीलो मेट के नाम से जानते हैं दूसरी है कूट गुई है या कूट देगुआ जिसको बोलता है सीडो सीलो मेट के नाम से जाना जाता है सीडो सील करके है उसे कहा जाता एंग गुई कूट गुई है और कर जोगता है वास्थ विक देग वा दोब और इंग्लिस में इसे बोला जाता है यो सीलो मेट के नाम से जाना जाता है यू सी आपको बना के दिखा रहे हैं तीक्व है यह सरच्छना हो गए देव्रित्ती यह इसके अंदर कहला आएगा गठ और यहां पर जो कॉर्ण रंद्र होते हैं किकर यह दे गुवा होती है वह सब्सक्राइर होती है। कौरक रंद्रों से पूर्ण रोप से क्या है दक्री भी होती है। कि ले जनकु जिन में में कौरक गुः हुआ पूर्ण रोप्से का है भरदी जाती है औभरी भी होती है। उसे एगुये देगुआ कहा जाता है इस पिरकार की देगुआ जो होती है वो सीलन्ट्रेटा और प्लेटी हलमेंथिस संके जनतों में कुमची देगुआ पाई जाती है एगुये देगुआ पाई जाती है वैसे अगर सीदिसी परिवासा दें तेहां पर देखो एका अर्थ होता है एपसेंट सीलोमेट का अर्थ होता है सीलोम हर्थात वे जन्तु जिनमें देगुआ का अभा होता है उसे क्या कहते हैं एगुईय कहते हैं वे जन्तु जिनमें देगुआ का अभा होता है उसे एगुईय देगुआ कहते हैं यह हम कह सकते हैं वे जन्तु जिनमें कौरक गुआ पूंड रूप से क्या होती है यह कौरक गुआ होती है वो पूर्ण रूप से भरी होती है दूसरी है कूट देगुआ देखिए कूट देगुआ हम बता रहे हैं यहां पर यह तो गए बोड़ी वाल जिसको बोलते हैं देविक्ति यह वाली सरचना कलाती है देविक्ति ये कहाँए गट अहार नाल ठीक है और यहां पर क्या है जगे कहीं पर मीजो ड्रम का इस तरफ है ठीक है और कॉरक रंदर यह गार कॉगभा Architect है वह पूरी तरह मीजो ड्रम के द्वारण आस्तडरित नहीं ओती है मीजो ड्रम जो पाया जाता है कहीं कहीं पर पाया जाता है इस प्रकार की देगुवा को कूट गुई ये देगुवा कहा जाता है कूट गुई ये देगुवा किसे कहा जाता है वे जन्तु जिनमें कौरक गुः पूरी तरीके से मीजो ड्रम के द्वारा आस्तरित नहीं होती है इनमें मीजो ड्रम का जो इ कुट बूई ये देख Ugh of Mukhtfat में चेह संक के जनतुностью के अंदर भाइब आत survey आती है सके के यह संक्तों में पाई अब बात करें हैं सलोड है जिएक अ क्योंकि जाबफ रहे हैं कि देख never प्रकार की देगुआ होती है यह कंसे स्परि कंदार के द्वारा कंदार की गौण को उसे उसे वास्तु होते है या उसे यूषिलो मेट देगूआ कहा जाता है यू सीलो मेट प्रकार की देग हुआ किन में पाई जाते हैं आपको बता दू एनलिडा, आर्थोपोडा, मॉलस्का, एकाइनोडर्मेटा, हेमिकोरडेटा और कोरडेटा जन्तों के अंदर क्या है ये वास्टिक देग हुआ क्या है पाई जाते है ठीक है तो ये हमारा वर्ग आस्तित होती है या ऐसे जन्तों जिन में कोरड़ गुहा पूंड रूप से क्या होती है भर दी जाती है ठीक है अर्थात्म आपी मीजो ड्रम का कोई इस्तर नहीं होता है वह कहलाती है एक गुई है शिलन्ट्रेटा और प्लेटी हेलमेंतिस संकी जन्तों में एक गुई है कि देगवा पाई जाती है कुटबुई यह परकार कि इस परकार की जो देगवा होती है उसमें कोरग गुए मिजो ड्रम के द्वारा आस्टित नहीं होती douteह की मीजो ड्रम की नहीं पर आए 112 P यह जंतु जिन में देग होा 000 रोब से भी जो डम के dabei आस्थ्रित होती है इस परकार के देग होआ को वास्त्विक देग होआ यह यू छील्वेडर नेट एन्वीडा संक्निलों मोलस का संचम पाई जाती हैて एकई नों डर्मेटा संकी जनतों में पाई जाती है खैमी कॉड डेटा इन के जनतों में देखिए नेस्ट टॉपिक पर हम बात करने जा रहे हैं इसी कई आधार है वर्डीकान का आधार जिस पर हम बात करेंगे और वह है फांस्वा बिंदू पांचवा विन्गु कौन सा है उस पर बात कर रहा है ठीक है भूनिये मुख एवं गुदा का निर्मान की आधार पर गुदा के निर्मान की आधार पर ठीक है भूनिये मुख और गुदा के निर्मान की आधार पर हम बात करते हैं तो एको ऐसे जन्तु जिनमें दिवपार सम्मिति पाई जाती है ऐसे जन्तों के समूं को कहते हैं बाईलेटेरिया और बाइलेटेरिया जन्तों के समूं को उनके भूनिय परिवर्धन के समय मुख के निर्मान के आधार पर दो भागों में बाटा गया है ये सीधे सब्दों में कहें कि दीव पार्श समी्टी पाई जानने वाले जन्तों में भूणे परीवर्दन की समय मुख के निर्मान के आधार पर उन्हें दो भागों में बाटा गयाんだ इतने भागों पाटब दो भागों में नमबर एक प्रोटो इस्टो मिया और दूसरा है डूटीरियो डूटीरियो इस्टो मिया देखो यह प्रोटो इस्टो मिया पर हम बात करते हैं प्रोटोस का अर्थ होता है फस्ट और इस्टोमिया का अर्थ होता है माउथ ऐसे जन्तु जिनमें पहले किसका निर्मान होता है फस्ट का मतलब पहले माउथ का अर्थ होता है मुख ऐसे जन्तु जिनमें पहले किसका निर्मान होता है मुख का निर्मान होता है कोरक रंद्र से होता है, बिलास्टो इस्पोर से होता है, किसे होता है, बिलास्टो इस्पोर से होता है, तो वे जन्तु जिन में कोरक रंद्र से पहले किसका निर्मान होता है, मुक का निर्मान होता है, उसे प्रोटो इस्टोमिया कहते है, वे जन्तु जिन में कोरक रंद्र स से या बिलास्टोस्पोर से पहले किसका निर्मान होता है मुक्का निर्मान होता है उसे प्रोटोस्टोमिया कहते है दूसरा है डूटूरियोस्टोमिया ठीक है ऐसी जन्तु जिनके अंदर कौरक रंद का निर्मान ठीक है कौरक रंद से गुदा का क्या होता है निर्मान होता या वे जन्तु जिनमें कोरक रंदे से किसका निर्मान होता है गुदा का निर्मान होता है उसे डिटूरियो इस्टोमिया कहा जाता है एकाइनोडर्मेटा, हेमी कोडेटा, कोडेटा संग की जनतों में क्या है, डिटूरियो इस्टोमिया होता है, अर्थात उनमें पहले गुदा का निर्मान होता है, फिर मुख का निर्मान होता है, तीक है, और प्रोटो इस्टोमिया में पहले मुख का निर्मान होता है, फिर क सब्सक्राईजर करें जनन इस तरों के आधारपा हा इंग किस के आधारपा जनन इस तरों के आधार पर यह चटा विंदू हमारा जर्मिनल लेयर्स के आधार पर जनन इस तरों के आधार पर अभी हमने आपको बताए कि निशेचन के बाद यह जो सरचन वनती है इसे क्या कहते हैं युगमनज कहते हैं युगमनज में विद्लन होता है विद्लन से तू तक का निर्माण होता है तू तक से ब्लास्टूला का निर्माण होता है ब्लास्टूला के बाद यहां पर तीन जनन इस तरों का क्या होता है निर्माण होता है कितने जनन इस्तरों का निर्माण होता है तीन जनन इस्तरों का निर्माण होता है चिसे हम गैस्तुला भवन या गैस्तुलेशन के नाम से उसे जाना जाता है यूगमनाज से तीन जनन इस्तरों के निर्माण की क्रिया को गैस्तुला भवन कहते है यूगमनाज से तीन जनन इ यहां पर आप देखिए जनन इस तरों के आधार पर जनतु जो होते हैं यह जनन इस तरों की संख्या के आधार पर जनतु दो पिरकार क्या होता है एक होता है डिपलो ब्लास्टिक जिसको हम बोलते हैं ड्वी कोर की और दूसरे होता है ट्रिपलो ब्लास्टिक जिससे बोलते हैं त्रिकोर की सबसे पहले बात करता है दिप्लोब्रास्टिक के बारे में ठीक है देखिए ऐसे जन्तु जिन्वे है ठीक है केवल युगमनस से दो जन्मनिस्तरों का निर्मान होता है कौन-कौन से जन्मनिस्तरों का निर्मान होता है एक्टोडर्म का और दूसरा कौन से इस्तर का निर्मान होता है एंडोडर्म का निर्मान होता है वे जन्तु जिनके युगमनस से ठीक है एक्टोडर्म और एंडोडर्म दो ही जनन इस्तरों का क्या होता है निर्मान होता है या वे जन्तु जिन में ब्लास्टूला से दो जनन निस्तरों का निर्माण हो उसे डी कोर की जन्तू कहते हैं कौनसे जन्तू कहते हैं डी कोर की जन्तू कहते हैं जैसे पौरिफेरा और सीलन्ट रेटा वर के जो जन्तू होते हैं पौरिफेरा और सीलन्ट रेटा संके जो जन्तू होते हैं प्रीको रहना होता है कि देखिए एक जंतू जिनमें युग माश्चे तीन इस्ट्रों का निर्माण और यह तो भार्इस तहुंघ घ्लायाएगा एंडर्म और यह वाला इस्तर कहलाएगा एंडोडरम ठीक है परिवासे क्या होगी तरी कोरे की कि वे जन्तु जिनमें युगमन आस्ते तीन जनन इस्तरों का निर्मान होता है एक्टोड्रम, मीजोडर्म और अंडोडर्म का निर्मान होता है उन्हें utilize for की जनटुं कहते हैं यह वह जन्तु जिनमें ब्लास्त उला से तीन जनन स्थ्थरू का निर्मान होता है उन्हें butter prepare perché और जनतों और टिपलाश्तिक होता है कौकि वापर पीन इस तरोगह क्या होता है निर्मान होता है ठीक है अगला हम बात करते हैं नेक्स है वर्गी करन का नेक्स आधार है जिसे हम बात करेंगे बेसिस ओफ देखिए next topic के basis of development, परीवर्धन के आधार पर, परीवर्धन के आधार पर हम बात करेंगे, ठीक है, देखिए परीवर्धन के आधार पर बात करने जा रहे हैं, परिवर्धन के आधार पर परिवर्धन के आधार हम बता दें कसे रुख जनतों का परिवर्धन होता है तो परिवर्धन के आधार पर उन जनतों को दो परकार होता है ठीक है तो कसे रुख जनतों को परिवर्धन के आधार पर दो भागों में बाटा गया है नंबर एक अइम नियोटा एम नियोटा और दूसरा होता है अन एमनी ओटा अन एमनी ओटा इंग्लिश में भी लिख रहा हूं में इमनी ओटा और यह हो गया अन एमनी ओटा अन एमनी ओटा ठीक है देखिए बात करते हैं एमनी ओटा के बारे में एमनी ओटा क्या है देखिए वे जन्तु होते हैं जिनमें भूनिया परिवर्धन के समय वे जन्तु जिनमें भूनिया परिवर्धन के समय एम्नियोन ये एम्नियोन भाई ये भूनिय जिल्ली का का होता है निर्मान होता है वे जन्तु जिन में भूनिय परिवर्धन के समय एम्नियोन नामक भाई ये भूनिय जिल्ली का निर्मान होता है या भाई ये भूनिय जिल्ली पाई जाती है उसे क्या कहा जाता है एम्नियोन एक बार फिर सुन लेजे वे जन्तू जिनमें ठीक है भूनिय परिवर्धन के समय क्या पाई जाती है एम्नियो नामक भाई ये भूनिय जिल्ली पाई जाती है उन्हें कहा जाता है एम्नियोटा ठीक है और एमनी ओटा किन किन के अंदर पाया जाता है मैमल्स, एवेज और रैप्तिलिय वर्क के जन्तों में पाया जाते है अन एमनी ओटा ऐसे जन्तों जिनमें भूनिय परिवर्धन के समय एमनी और नामाग भाई ये भूनी जिल्ली का निर्मान नहीं होता है उसे क्या कहा जाता है अन एमनी ओटा कहा जाता है तो आपने देखा कि परीवर्धन के आधार पार जन्तों को कितने भागों में बाटा गया है दो भागों में बाटा गया है एमनी ओटा और अन एमनी के अंदर क्या है पाटा गया है। ठीक है देखिए इसके बाद हम बात करते हैं अगला को कि dese कोड के आधार पर देखिए मैं आपको बटा दो कुछ जन्तु ऐसे होते हैं जिनकी अंदर कुछ जन्तु ऐसे होते हैं जिनमें मीजो डाम जो होती है कुछ जन्तु ऐसे होते हैं जिनमें मीजो डाम से उत्पन क्या होती है एक सलाका के आकार की सरचना पाई जाती है कुछ जन्तों ऐसे होते हैं जिनमें मीजोडर्म से उत्पन सलाका के आकार की क्या पाई जाती है सरचना पाई जाती है इस तरीके से सलाका यानि कि छड़के आकार की सरचना पाई जाती है और इस सलाका के आकार की जो सरचना पाई जाते इसे ही क्या कहा जाता है नौटो कार्ड कहा जाता है ठीक है नौटो कोर्ड के आदार पर भी जनतों का क्या किया गया है वर्गी कान किया गया है इसलिए मैंने बुला कि कुछ जनतों में मीजो ड्राम से उत्पन एक सलाका आका घ्र seminar का मतलब इकुढ की शचना माँढा और जो इस अलाका के आकार की शचना होती या च्छके आकार की जो शुरस्चना अबब मत्प्रस्ट हैं और मत्प्रस्ट वाग में एक क्या है कि या लो को होती है उसे का नूसरा होता है कोड़ेटा ुicação एलों का अर्थ होता है एपसेंट कोड़ेटा का आर्थक मेरु रजू अर्थात वे जन्तु nueva सव्हार का अभावता है वे प्रूलत पासरोस फेलमें यह वरी लगाव औरे जन्तो भी सब्सक्रारा सब्सक् interconnected निकाइब मर Datा है नॉटों को लिए गल्स नब पाइज ए उस पर हमने आप से चरचा कर दिए और पहला बेंदू पर रहे हमने आप बेसिस ऑफ क्लासिपिकिशन वर्गी करण का आधार और वर्गी करण का जो आधार है उसमें आमने कई विंदों पर आपसे चर्चा कि नमबर एक कोशिका की संक्या के आदार पर जंतों का वर्गी कान किया गया है नमबर दो सम्मीती के आदार पर जंतों का वर्गी कान किया गया है सारे लिख संगठन के आदार पर वर्गी कान किया गया है देगुआ के परकार के आदार पर वर्गी कान किया गया है जनन इस्तरों के आधार पर क्या है वर्गीकरण किया गया है वर्गीकरण किया गया है ठीक है तो इसी के साथ यह हमारा टॉपिक पूरा हुआ बेसिस ओफ क्लास्टिटिकेशन ठीक है नेक्स्ट टॉपिक में हम नॉन कोर्डेटा या कोर्डेटा में से किसी एक भाग को भाग पर हम क्या करेंगे आपसे चर्चा करेंगे तेल रैंड टेक केर वाई कोरोना वी झाल में पूर लाग काव रचा करेंगे तेल सीना वी नॉपिक भाग करेंगे।